हेलो गाइज यह काव्या और यह है निकू और निकू खेल रहे है पाइज से जब कि मैंने इसको मना किया था और मानता नहीं है निकू तो आज की वीडियो शूट करेगी काव्या काव्या शूट करो हेलो गाइज तो नहीं हम काटून देख रहे हैं ऐसे पकलो फोन को ऐसे इधर वाले हाथ से ऐसे बोलो हेलो गाइज हम काटून देख रहे हैं और भाई खेल रहा है अच्छे से इसलिए मामा ने उसको मना किया था खेल देख ले इसलिए और मैंने डो चोटी बनाही है तुणे बनाई है SUS DR. मता हरो यही कहते रहती है तो गाई यही काविया ने सड़ी सी वीडियो बनाई है जिसको आपने देखा विल्कुल भी अच्छी नहीं लगी कुछ भी समझ में नहीं आया पता नहीं क्या वो रही पागल की तरह कर रही है यह लड़की इस लड़की के अंपर बिल्कुल दिमाग नहीं है बुद्धी न मेरा मूँद्ध को सबसा के तो मैंने बनाया है साग और स्हाक बनेलेगिक कना नहीं दाओ यह मैं चोड़की क्यान से दोंने है कॉछ नहीं है तो धुक्ते तुम्हा वैं वह दी मृत करा हम पूर स्काओ मोट दिया आप मैं जारी हो गैसबन करने के लि यिए कि वेशां रख सेह्ट हुए दर्षाय हम लोग दोतई है कैं जारी है कियी भी पूरी हम गायने दर्षाठी की पर तुचक्ति और तो यह आपके ददी लें तो बहुत है यहा तो घी भी बनाना था जी भी नहीं बना जाए है मैंने बनाया सपट सब्सक्ता अरपालग का साग मैं बढ़िया बना होगा जो इतनी मैंने इसके कुल चीज बना हो तो फिर बनाती है एक जम्गी और हो रहे बटा दीग। अब पता है किया साग बन गया है न सुभे के लिए भी हो जाएगा सुभी ले जाएगे अनी थोड़ा जाद गया है इसको थोड़ा साग बन गया है जो आटे का आलन लगाते न वहला साग मैंने बनाया है और इसमें सरसोर पालक के लागा और कुछ भी नहीं है बत हुआ हो गारा यह सब नहीं है अच्छा बनाओगा थोड़ा से इसको ऐसे घोट देती हूं मैं जोड़ा ग्रेवी वाला है अच्छा लगेगा इनको पसंद आता है ग्रेवी वाला साग तो देख लेते हैं रोटी ब बनाओगी लेकिन उनको आने में टाइम लग जाएगा बच्चे कहरे खाना दे जो क्योंकि बच्चों को फिर नीन आ जाती फिर बच्चों को सो जाना है तो इसलिए मैं ऐसा करती हूं नो रोटी बनाई देती हूं बच्चे द अपना खाई लेंगे फिर खाके सो जाएंग उनका भेट करते करते तो जाएगा तो यहां पर मैंने गयास कर दिया और अब मैं जारू तवा रखने के लिए अब मैं बनाँगी रोटिया देखो पूरी किचन में धुआ धुआ सा भर गया है देखो आप कैसा हाल हो गया ना पूरे किचन में धुआ क्योंकि सीटी निकल या नीदी ख्राओगा पतानी तो भाप से हो जाता है यह मजारी रोटी मेरा हल्वा खाने का बहुत मन कर रहा है कोई भी हल्वा सूजी का हल्वा तो मैं पसंदी नहीं कर रहा है लेकिन क्या है ना सूजी है नहीं घर में और घी भी नहीं है तो मलाई तो बहुत सारी रख क्योंकि ना कई दिनों से मैं सोच रहूँ गी बना लो गी नी बनाया और मलाई देखो इतनी जाद है खटी होगी तो भी बन जाना है बहुत अच्छा सा तो अभी मैं क्या करने वाली हूँ ना कि अभी मैं घी बनाऊंगी और रात को खाएंगे हम सुजी का हलवा क्योंकि आज कर चल रही है थोड़ी सी फैनेशल प्रॉब्लम तो पैसो की है दिकत इसलिए ज्यादा हम लोग खरेडारी नहीं कर सकते हैं वरना बेसन का हलवा भी बना लेखी मैं बेसन है नहीं घर में और पैसे नहीं है तो बेसन भी जुछ प्रॉब्लम तॉब क्या दर नहीं है को रोटी बनानी है ऐघ Two बैलन मैं को तो यह जाति है यह रा बैलन लिगा रात का बैलन इस को रोलर मोलते है नो शाएब घॉद्धा Business I don't know अब मैं बना रहे हैं पे रोटी और पता नहीं है फैनेचल प्रब्लम हमारे घरगी कब ठीक होगी कैसे ठीक होगी भगवान जानता है सब कुछ छोड़ दिया भगवान पर जो भी होगा अच्छा होगा बढ़िया होगा जरस भी होगा में तो हमारी है प्लॉट के पैसों की महीं पर पीस पराई कैसे मननन उस सब्सक्रा ठीक है हरे मिणेव क्रेड़ पर सब्सक्राइल कोपलो औरो ऑल्री किसज सब्सक्राइब को अच्टांटरर इस वैटां कर वो मुझे सपोर्ट करेंगी मतलब वोड़ी सी नॉलेज मुझे देगी कि काम कैसे करना है और कैसे माल वगार लाना होता है तो वो तो मैं कर लोगी लेकिन अब मैं होता है प्लोट में पैसे देकर मैं फज़ गया है मुझे वहां पहले पेमेंट करनी है उसके एंशन से पहले मुझे फ्री होना है उसके बाद माल भरने के लिए मुझे पैसा आर्रेंज करना है उसके बाद मुझे शौप कोड़नी है तो ऐसा नहीं है ना पने शौप कोल के बैठ जाऊ और उनले प्लोट का भी पाइदेना प्लोट की जो है वह डैडलाइन है वह देना हमें बारह फर लेकिन पैसो का इतना ज्यादा पड़ेगा ये मैंने सोचा नीता कि हो जाएगा कहां से अलेन जोजाएगा कुछ भी समझ में नी आ रहा है क्या करूं मैं लोन में लेकर बैड़ तीन लाख रुपे का जिसकी किस तो और रेडी शुड़ होगी है साथ अजार दोसो पिचामे रुपे की पास साल तक मुझे भरनी है वो लोन का पैसा मैंने उठाकर दे दिया है प्लॉट के लिए बाकी का पैसा मुझे अब देना है कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है क्या होगा कैसे होगा अब उपार वाला ही जानता है पैर पैसा है तो जी अटन्गी तो पड़ेगी है देखते हैं गर्रुशन तो निकानना ही पड़ेगा शाते ह्फिकों करना ही तको आपनाझ धासा लेकर आ जाते है उरत और मैं आपको अपना समझ你好 तो आपसे बात करें लेते हूँ मास यहीं बात है किसी को तो मैं अपने परसनल चीज से बताती नहीं हुँ आप हो आपको अपना समस्की हो आप मेरी फैमिली हो इसलिए शेयर कर लेक्टिए कोई देखे चाहिना कभी तो कोई देखें का पता चलेगा शायद आप लोग देखो जब मेरी सारी प्रॉब्लम्स हो चुकी होगी त तो ठीके guys, वीडियो बॉल्च हो रहा है, मिलते हैं, नेक्स व्लोग में, भो सकता है, नेक्स व्लोग तक मेरी टेंशन कातम हो जाए, नहीं होगी, कुछ नहीं समझ वह नहीं क्या बोल रही हूं, क्या सुन रही हूं, कुछ नहीं दिमाग काम कर रहा है, कितने लग अच्छा जब में अच्छा लग गी डिखने को एकड़ा तब भी निखले उसको निखाल लेंगे मेरा किचन की सफाई करनी है दीप क्लीनिंग की ज़रूरत है यहां पर इसमें रखा है साग अभी सब्सक्राइब अभी तो मैंने साग बनाया अभी तो मैं यहीं कड़िए लड़का नहीं है तोड़ी सी हवा निकल जाएग अब यह देखो मेल्टोना शुरू हो गया है वाइ बाएध पनी वगाहिए ञंगे मैंने यहां पना कार्टुन ओर उङ भी पहूंचने में टाइम लगीगा फापा को इन कयाम तो पैर पानि में यहां पर बफिल दिए बच्कें गिर गाने करना जाoga को लिए प्लास्टिक बच्चों से खिच गिया था नीचे गिर गया था निकाल दिया था तो बैने कोला पड़ा लगा दे ना अब यह देख लगा के चले गए ध्यान दिया होगा रात में और यह इधर से है सीधा अब फिर अगले संडे को बारी आएगी इसको सीधा करने के क्योंकि उपर मेरा हाथ पहुचेगा नी और मैं करनी पहूंगी है न बच्चों पापा ही करेंगे एक गाम तो निकू खाना नहीं कहाना दरगों फिर मैं कहलाओंगी मार मार के अपने हाथ से खालो देखो आप इसमें घी बनना शुरू हो गया यह घी उपर उपर आ गया है इसको म इतना अच्छा घी बन रहा है तो मैंने यहाँ पर ग्लास और चन्नी रेडी रही है इसमें मैं चान लूंगी इसको तोड़ा साओ जला लेकिए इसको हल्का सा तकि और ज्यादा घी इसमें आ जाएगा फिर मैं चानना शुरू करूंगी तो बहुत ही प्योर घी बन रहा है इसमें कोई मिलावाट नहीं है सुबह सुबह क्यों लड़ा हो रही है क्या हो रहा है यह कौन सा काट्वन देखना चाती है यह कौन सा देखना चाती है यह वाला तो लगा तो हुआ है आपको बोले रहा जाता लगांगे उन्हां किसी को भी दे रही है अबना फॉन मैं किसी को भी फोन नहीं दूंगी कि सुबह उड़ते ही लड़ाई जगड़ा क्यों चालो हो जाता तुमारा है को नहीं मिलेगा कार्टून देख लोपना मिलके डॉरी मोन आ रहा है डॉरी मोन तो मुझे भी पसंद है न निकू को भी पसंद है न तो काई संडोरी है बहुत जादा रात को निकू को गया फीवर ठंड की वज़े से और अभी देखो साड़े दा सो रहे और मैं बिस्तर म है वाला इसको घरम-घरम सा हो रहा है दवाई दी थी हो गया है 5-6ठन गटे अब इसको फिर से देनी पढ़ेगी दवाई जाकर यह तो इसलिए इसको ठंड लग गई है तो अब इसको बैलकोनी में नहीं जाने दिना कर तेंस मैंने सारे लगा जिये बिल्कुल नहीं कोलूंगी अज घर बंद रहेगा यह वाला डूर भी नहीं ओपन करूंगी हवा नहीं आएगी बिल्कुल भी और उसको मैंने बु बच्चों को नास्ता कराने में लग गई थी मैं